Hello friends, welcome to Naveen health care. आज के इस video me ham aapko बताने जा रहे हैं icodec insulin ke bare में, जो कि शुगर के मरीजों के लिए वरदान साबित हो सकता है। icodec insulin एक ऐसा इंसुलिन है जो कि हफ्ते में सिर्फ एक बार लगाया जाता है। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। अब मात्र एक इंसुलिन लगाने से ही सात दिनों तक पेशेंट निश्चिंत रह सकता है। अब प्रतिदिन इंसुलिन लगाने का झंझट खत्म हुआ। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यह वीडियो एकदम लास्ट तक जरूर देखें तथा वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी नहीं देखें, ताकि आप इसे अच्छे से समझ सके। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलें। सबसे पहले हम भारत और दुनिया में डायबिटीज़ की स्थिति के बारे में जान लेते हैं। डायबिटीज़ भारत में अब काफ़ी आम हो गया है। भारत के करीब हर एक घर में डायबिटीज़ का मरीज मिल रहा है और कई मौत का कारण भी डायबिटीज़ है। भारत में लगातार बढ़ रही डायबिटीज़ के मरीजों की संख्या बताती है कि डायबिटीज़ किस तरह से भारत में पांव पसार रहा है। दुनिया भर में लगातार डायबिटीज़ के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट बताती है कि 1990 के दौरान दुनिया में 108 मिलियन मरीज डायबिटीज़ के थे, लेकिन 2014 में यह संख्या 422 मिलियन हो गई थी। इसके बाद से ये कम कमाई या मिडिल इनकम वाले देशों में डायबिटीज़ के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। दरअसल डायबिटीज़ की वजह से शरीर के कई हिस्सों पर असर पड़ता है और कई बार ये मौत का कारण भी बनते हैं। जैसे 2019 में 2 मिलियन यानी कि करीब 20 लाख लोगों की मौत डायबिटीज़ का कारण था और किडनी का। डायबिटीज़ के मरीजों के मामलों में भारत का दूसरा स्थान है। चीन के बाद भारत में सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ के मरीज है। आपको बता दें कि भारत में 77 मिलियन लोग डायबिटीज़ से परेशान हैं और इसमें 12 मिलियन लोग पैंसठ साल से कम उम्र के हैं और माना जा रहा है कि 2045 तक ये आंकड़ा 27 मिलियन को पार कर जाएगा। कहा जा सकता है कि भारत में हर 11 लोगों में से एक शख्स को डायबिटीज़ है। डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी होती है जिससे हमारे शरीर के रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है। इस अवस्था को हाइपरग्लाइसीमिया कहा जाता है। डायबिटीज़ मुख्यतः दो प्रकार की होती है। पहला है type one diabetes. Type one diabetes में पेनक्रियाज की बीटा कोशिका इंसुलिन बनाना बंद कर देती है, जिससे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है। सबसे ज़्यादा मरीज टाइप वन डायबिटीज़ से प्रभावित है और यह बच्चों और जवान व्यक्तियों में ज़्यादातर देखी जाती है। दूसरा है type two diabetes. Type two diabetes में इंसुलिन पर्याप्त मात्रा में बनता है, पर शरीर की कोशिका उसका इस्तेमाल नहीं कर पाता। इस कारण से ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है। जब शुगर के मरीज को डॉक्टर दवाई देते हैं तो स्टार्टिंग में कंट्रोल तो होता है, लेकिन फिर अनकंट्रोल भी हो जाती है। तो डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर या तो दवाई का डोज बढ़ाता है या दवाइयाँ चेंज करते हैं, लेकिन फिर भी शुगर कंट्रोल नहीं आता है।
तो फिर उन स्थितियों में डॉक्टर इंसुलिन लगाने की सलाह देते हैं। इंसुलिन भी कई टाइप्स के होते हैं। डॉक्टर पेशेंट के उम्र और कंडीशन के अकॉर्डिंग इंसुलिन प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को शुगर कंट्रोल नहीं होने के बाद डेली इंसुलिन लगाना पड़ता है। अब हम जान लेते हैं icodec insulin के बारे में। icodec insulin शुगर के मरीजों के लिए चमत्कार साबित हो सकता है, क्योंकि यह इंसुलिन सप्ताह में सिर्फ एक बार लगाया जाता है और मरीज एक हफ्ते तक शुगर को कंट्रोल कर सकता है। अब हम इसका कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। icodec insulin जो कि डेनमार्क की pharmaceutical company novo Nordics द्वारा बनाया गया है, जो कि हफ्ते में एक बार ली जाने वाली इंसुलिन है। संभावना है कि इस वित्तीय वर्ष की दूसरी तिमाही में इसको मंजूरी मिल सकती है। इसके बाद व्यावसायिक उपयोग के लिए उपलब्ध होने वाली यह दुनिया की पहली सप्ताह में एक ली जाने वाली इंसुलिन होगी। शोधकर्ता और चिकित्सक समान रूप से icodec को दुनिया भर में मधुमेह रोगियों के लिए संभावित गेम चेंजर के रूप में देखते हैं, जिन्हें इंसुलिन थेरेपी की आवश्यकता होती है। वर्तमान उपचार के लिए दैनिक इंसुलिन की ज़रूरत होती है या कुछ रोगियों को प्रतिदिन कई इंसुलिन लगते हैं। भारत में icodec insulin के आगमन की काफ़ी उम्मीद है, जिसे अक्सर दुनिया की मधुमेह राजधानी कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, इस video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमारे द्वारा दी गई जानकारी का उपयोग किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के लिए नहीं करें। किसी भी प्रकार की समस्या के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें। Thank you watching for this video. जय हिंद, जय भारत।